selection of electrodes की बात करता हूँ न जब मैं selection of electrodes की बात करता हूँ तब मैं कहता हूँ कि सबसे पहली बात तो किसी भी cell में कोई भी जो electrode select किये जाता है basically cell में electrodes क्या किये जाएंगे और अगर cell में electrodes select किये जाएंगे तो मैंने दो टाइप के सेल पढ़े थे पहला मैंने सेल पढ़ा था कौन सा रे जिसे मैंने इलेक्ट्रो केमिकल सेल बोला था ठीक है भई या मैंने इसको क्या बोला था रे गैलवनिक सेल बोला था क्या बोला था रे गैलवनिक सेल बोला था कि फुल सेल के रूप में तो अब इसके किसम आपको क्या ध्यान रखना है कि इलेक्टरो केमिकल सहल में the selection the selection criteria of electrodes is not on the is not on the basis of their polarity or charge ऐसा कोई criteria नहीं है clear आरी नहीं यह देखे जो selection criteria electrodes में वो कोई भी charge या polarity नहीं है वो कोई भी charge या polarity के base पे मैंने ऐसा नहीं कहा था मैंने ऐसा नहीं कहा था मैंने ऐसा नहीं कहा था कि यह जो मैंने दो खल डब्बे लिए और मैंने मानगे चली मैंने हाँ पर क्या मैं simple anode को define कर रहा हूं रहे zinc solid था और इसमें copper sulfate की क्या थी solution थी जिंग sorry zinc sulfate की solution थी ठीक है न और इसमें क्या था copper का डिबा था copper का electrode था और copper इस डिबे में कौन थी है इस डिबे में copper sulfate की क्या थी solution थी लेकिन याद करो कल मैंने एक trick बताई थी R R C P R मतलब right में ठीक है न र मतलब reduction C मतलब cathode ठीक है और P मतलब positive ठीक है न तो मैंने कहा था है कि हम next lecture में इसकी चर्चा करेंगे तो यह ध्यान रखना कि मैंने इसको positive define किया या मैंने इस के इस anode को negative define किया इस anode को negative या इस cathode को positive मैंने charge या polarity के basis पर मैंने anode या cathode define नहीं किये अब बात आती है तो किसके basis पर ऐसे क्या selection criteria थे तो ध्यान रखना यहाँ बे मैं continue कर रहा हूं रहे देख भई जब मैं कहता हूं कि मैंने इक चर्चा करी थी कि standard reduction potential था क्या था रहे standard electrode potential था और उसको हम दो टर्म में मैंने खल बताए था कि standard electrode potential को हम दो टर्म में पढ़ते हैं पहली टर्म कौन सी रहे E not O P और दूसरी टर्म कौन सी भी या E not R P ठीक है तो सीदी सी बात यह है कि अगर मुझे कभी भी electrochemical cell में पूछने लगे कि मैं anode cathode कैसे decide करूँगा तो ध्यान दखना वो हमेशा किसके विसिस पर decide के जाते हैं रहे या तो standard किसकी standard reduction potential की value उपर standard reduction potential की value उपर और या फिर standard oxidation potential value उपर बात समझ में आई रहे नहीं आई ind subject उपर आई विसका मतलब अगर मैं कहूँ कि मैं standard reduction potential की value के उपर क्या कर रहा हूँ decide कर रहा हूँ किसको selection criteria of electrode इन्दा Galvanic Cell, तो मैं कहूंगा जिसका reduction potential जाला तो असकी electron gain करने की tendency जाधा और अगर उसकी electron gain करने की tendency जाधा इसका मतलब उसको मैंने कल क्या नाम दिया था भई या उसी को मैंने कल कैथौर नाम दिया था और यही कहाणी कल यहांपे हो भी रही थी कि Copper 2ентов दो electron खा के copper solid में जाता था और यही कहानी यहां पर हो भी रही थी कि जिंक सॉलिड दो इलेक्ट्रोन निकालता था जिनको ये कॉपर खाता था इसी प्रोसेस को मैंने एनॉड पे डिफाइन किया था और इसी प्रोसेस को चार्ज के बेस पर इलेक्ट्रो केमिकल सेल में इलेक्ट्रोड्स डिफाइन नहीं किये जाते हैं किसके बिसिस पर किये जाते हैं या तो E-naught Audition Potential Value या E-naught Reduction Potential Value मतलब की E-naught कुण सा है तो सेल पोटेंशियल ही लेकिन Standard Conditions पर क्या है सेल पोटेंशियल है नॉट डाउन कर लें भई